दिल्ली के भीतर अपनी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के दौरान प्रस्ताव पारित करते हुए चिराग ने केंद्र सरकार से आग्रह किया है। उन्होंने कहा है, बिहार में राष्ट्रपति शासन लगाया जाए, वहां अराजक हालात पैदा हो गए हैं, करप्शन चरम सीमा पर है, सरेराह गोलीबारी हो रही है, अपराधी बेखौफ है, टारगेट किलिंग हो रही है, अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों पर हमले बढ़ते जा रहे हैं, उनके साथ दुष्कर्म के मामलों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। अफसोस कि अपराधियों पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही। बिहार के मुख्यमंत्री राज्य का शासन चलाने में पूरी तरह से नाकाम हैं। chirag paswan ने अपनी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक को संबोधित करने के साथ ही मीडिया कर्मियों से भी बातचीत की है। जी हां, मीडिया कर्मियों से बातचीत में उन्होंने कहा कि पूर्व केंद्रीय मंत्री और उनके पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान को भारत रत्न देने की मांग अब उठाई जानी चाहिए। वहीं राष्ट्रीय युवा आयोग के गठन के साथ ही गुजरात और हिमाचल प्रदेश में चुनाव लड़ने की बात भी वो कर रहे थे। इसके अलावा उन्होंने देश में सामाजिक और आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग से आने वाले लोगों की न्यायपालिका में उच्च पदों पर नियुक्ति के लिए भारतीय न्यायिक सेवा प्रणाली को जल्द से जल्द लागू करने की बात भी कही है। जमुई से सांसद chirag paswan की इस मांग पर जदयू का कहना है कि देखिए, chirag paswan विपक्ष में हैं तो वे कुछ न कुछ तो कहेंगे ही, लेकिन उन्हें सूबे की मुखिया पर अटैक बोलने से पहले एनसीआरबी के आंकड़े देख लेने चाहिए। उन्होंने कहा कि दूसरे राज्यों और विशेष तौर पर भाजपा शासित राज्य या कहें कि दिल्ली जैसे केंद्र शासित राज्यों से ही तुलना कर लेनी चाहिए। बिहार देश के दूसरे राज्यों की तुलना में बहुत बेहतर है और एनसीआरबी के आंकड़े कोई बिहार सरकार के आंकड़े तो है नहीं, तो ऐसे में उनकी सारी बातें खुद ब खुद बेमानी साबित हो जाती हैं। गौरतलब है कि जमुई सांसद बीते दो तीन सालों से सूबे के मुखिया nitish kumar पर लॉ एंड ऑर्डर पर को लेकर लगातार हमलावर हैं। उन्होंने साल 2020 में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव के दौरान भी जेडीयू के उम्मीदवारों के खिलाफ अपने उम्मीदवार उतारे थे, जबकि तब वे एनडीए गठबंधन के साथ ही थे। परिणाम स्वरूप जदयू को करीब 40 सीटों पर नुकसान भी हो गया। हालांकि विधानसभा चुनाव के लगभग दो साल के बाद उनका दल अब दो धड़ों में बढ़ चुका है। एक धड़े की अगुवाई जहां वे खुद कर रहे हैं, तो अब दूसरे धड़े की अगुवाई उनके चाचा और हाजीपुर से सांसद पशुपति कुमार पारस कर रहे हैं। लेकिन chirag paswan कमजोर होते हुए नहीं दिखे। लगातार वे बिहार के मुखिया nitish kumar के ऊपर हमलावर रहे हैं। लेकिन ऐसे में अब सवाल ये उठता है कि आखिरकार निकट भविष्य में जिस तरीके की वो बात कर रहे हैं कि वे गुजरात से चुनाव लड़ेंगे, तो आखिरकार क्या वो एनडीए का हिस्सा होंगे या नहीं होंगे? ये सवाल जब किया गया, जब वे राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से बाहर निकल रहे थे, तो उन्होंने चुप्पी साध ली।